नमस्कार आप देख रहे हैं वे टाइम न्यूस बढ़ते हैं 36 गड़ की खबरों की ओर सहमती के कोटवार निक्त किया गया है जिसे की ग्राम पंचार सिंगूल के सभी ग्रामिड काफी आकरोशित हैं 37 बताय कि जिस वेक्ति को कोटवार बना गया है उसी वेक्ति द्वारा गाउ में ही 8 से 10 एकरशास की भूमे पर कब्ज़ा किया गया है ऐसे अपात्र वेक्ति को गाउं का कोटवार बनाया गया जिसे की गाउं के विकास में काफी खत्रा है तो वही दूसी तरफ पूर्व कोटवार के इस्तिफा देने के बाद नियमता है गाउं की सर्वसहमती से नए कोटवार की निक्ति किया जाना था परंतू पंच सरपंच द्वारा मनमाने तरीके से गाउं के ही तेरस कश्यफ पिता सदराम को कोटवार बना दिया गया है तो दूसरी तरफ न्यार मिलने के आज में पूर्वा कोटवार की पत्मी सरकारी दफ्तरों के चक्कर काट रही है कि आख बात कि और घृचिज कोटवार के तो बनेंगे ऊड़क है तो कि अगया पंधाना सब्सक्राइब कर दोड़क की यह और वही एडिकार पंध क्वेस्स मेंदगने पर अब्सक्राइब और शाय सब्सक्राएबिक है तो जोब बने मिलें रहें वहाइं लोग और यह इसक इसलिए पुरे गाहों में बैठट करके बोल को चीज का निरना करो बोलके आपका जो मर्जी आपको करो दो मैं करूंगा और रहते कि आप अमने मजी सब्सक्राइब करूंगा मैं कोटवार नियुकती के संबंद में शीकायत लेके कलेक्टर आपिस कलेक्टर सर के पास आया हूँ जो कि समझ तक ग्राम बसी भी मेरे साथ आये हैं और सरपंच सांती भाई पती हासी राम और पंच और सचिव मिल के पैसा लेकि जो है तेरस राम कस्यप पीता सदर राम से के पैसा लेके मैं पोटवार नियुकत है जो कि घाओं के खिलाब हुआ है गाओं वाले से कुछी सजेशन नहीं लिए है उसके बीना पुछे है वँन लोगार जा के पोटवार नियुक्त करके तश्यलदार सर को दे दिया है तो कलेक्टर सर को ये बता है तो कलेक्टर सर हम लोग को बोले है कि ये चीज गलत हुआ है और बहुत ही जल्दी इनका करवाही करेंगे करके